365 सवाल जिनके जवाब आपको जगाएं सवाल मैं कौन हूँ? स्वयम को जानकर खुशाल जीवन कैसे जियें? जाने आत्म साक्षातकार प्राप्त करने का मूल मंत्र Who am I? Lead a happy life by knowing who you truly are. Know the basic mantra to attain self-realization. केमेरा में फोटो निकालने से पहले कहता है, सिमाइल प्लीज, साशी बाद में कहते हैं, फोटो निकलने के बाद, क्योंकि फोटो निकल गया तो, आपका रोल समाप्त हुआ, अब हच सकते हैं, वरना फोटो के लगाना, चिपकाना है, किसी को दिखाना है, लड़की वालों को, लड़के वालों को, नुकरी के लिए, तो समाइल कब आएगी, असली समाइल कब आएगी, रोल मैं या रोल से बाहर आकर, असली समाइल कौंसी हो गएगी, तो धारण में एक इंसान, जो नुकरी करना चाहता है, उसको नुकरी चाहिए, ट्रेणिंग चाहिए, उसका मित्र जो फॉरण कंट्री में रहता है, उसको बुलाता है कि तुम्हे में नौकली दिलाता हूँ, ट्रेनिंग देता हूँ, तुम आजाओ, तो वो कहता है ठीक कहां आजाओं, वो जगे का पता बताता है, यहां यहां आजाओ, इस दिन पर आजाओ, वहां एक फंक्शन चल रहा है, उसी जगे पर हम मिलेंगे, एक करते हैं जगे, जो उसके लिए आसान हो और इसके लिए आसान हो, तो एक फंक्शन है, इस दिन पर इस दिन आजाओ, दस बजे आजाओ, वो परसन पहुंचता है, मैं उसने पूछ लिया होता, अगर मैं पहुंच जाओं और तुम नहीं हो तो फिर मैं कन्फिस हो जाओंग तो मैं कैसे खुद को संभालूँगा उस वक्त। तो जो फॉरेंड का मित्र था उसने कहा कि तुम कोई बुल्जन हो, कोई भी कुछ पूछे वगर, तो उसको एक ही शब्द कहना, वेन, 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 W-A-I-N. वेन शब्द कहा, तो तुम्हारी समझ से सुलज जागी, यानि फिर तुम्हें कोई परिशान नहीं करेगा, तो चलो कुछ तो बताया, और वो पहुंच गया उस जगह, दस बजे पहुंच गया, बर समय की गड़बट यैसे, लोग एक देश से दूसरे देश में जाते हैं, समय का थोड़ा सा पैमाना अलग होता है, सुबह के दस बजे कहा था, अगर रात के दस बजे कहा था, समय का confusion हुआ, तो वो पहुंच गया सुबह, सुबह के दस बजे में और उसका मित्र आने वाला है, दस बजे रात के समय में, अब यह पहुंच गया है और देख रहा है मित्र तो मिला नहीं, और कोई आकर इसको कहता है अपनी भाशा में इधर क्यूं खड़े हो उधर जाओ, तो इसको एक शब्द मालम में वो वेन कहता है तो वो परसंद ठीके करके चला जाता है, क्यान बेरा, और नहीं उती है उता है तो यह फ्रिय फ्रियर फंक्शन में गौम रहा है वहां खाने बीने की चीज़े रखी है, कोई चीज़ному आखने के लिए लेता है तो कोई वेटर आकर उसको कुछ कहता है भाशास को समझ मे नहीं आ रही। तो ये वेन कहता है, तो वो टरचला जाता है, ये खाता है, पिता है, वहाँ पर और बहुत सारे मनोरंजन चल रहे हैं, वहाँ पर जैसे मेले में लोग अलग-अलग तरह की वेवस्ताएं होती है, वो हर जगे जा रहा है, जहां पर भी प्रावलम आया, कन्फूशन आया, वे पूशन ने देखा, ये बच्चों के साथ खेल रहा है, कई सारे बच्चे उसके मित्र बन गए है, खेल रहे हैं वे, मदा ले रहे है, तो ये आकर पहुंशता है, पूशता है, आरे तुम इतने लेट क्यों आये, फिर पता चलता है कि समय की गड़बड हो गई थी, तो का मित्र देखता है, ये ही नहीं जगे पर, नीचे जाके डूनता है, तो देखता है वो उस होटल में लोगों के साथ काम कर रहा है, जो महमान आ रहे हैं, उनके साथ बाच्चित कर रहा है, तो उसको आश्र होता है कि, अर ये तो सब लोगों के साथ घुल मिल गया है, और अपने मित्र को कहता है, कि तुम तुम अच्छा सेट हो गए यहां पर, तुम बलता है, मुझे तु बहुत मजा रहा है, अब बताओ मेरी नोकरी कौन सी है, और मुझे क्या ट्रेनिंग देने वाले हो, तो यह कहता है, तुम नोकरी भी मिल गए, तुम ट्रेंड भी हो गए. इस ही होटल में मैनेजर की पोष्ट के लिए तुम बलाया था और वो तुम गाम कर रहे हो. ट्रेंडि भी हो गई और नोकरी भी मिल गई. इंट्र burner भी हो गई, सिलेड भी हो गई, सब हो गया तब कहेंगे कहानी में ये सब क्यों हुआ कैसे हुआ ये परसन जो डरा-डरा सा आया था उसने क्या ट्रेंडिंग लिए उसको शब्द कहा गया था वेन ड्व ए आई एन जिसका अर्थ क्या है वू एम आई नाव तब कहानी में कही सारे एक्जम्बल्स परिशानियां जो एक इंसान के डेटो डे लाइफ में आती है वो सामने आले की बाशा समझता नहीं सामने आले ऐसा क्यू वेवार कर रहा है ये एसा क्यू देख रहा है मझे रिस्पेट क्यू नहीं कर रहा है इसका आरत हम काम नहीं कर रहे क्या ऐसा बोल दिया मुझे तो वो तुरंट कुछ रियक्ट करता है तो यह सुचुशन से हर एक अपने जीवन में देखे कुछ सुचुशन आती है और वो परेशान होता और वो फॉरेंड का मित्र आया नहीं है तो वो कितना परिशान हो जाएगा अगर उसके पास वो शब्द नहीं होता तो वो कितना दुखी रहता dais बजे तक अन्दार करना उसके लिए कितना भारी पड़ता तो इनसान को अगर यह ग्यान नहीं है तो जीवन उसके लिए कैसा होता है कि दिए तकलीफों से वो जीता है, आंत तक कैसे खीषता है, हमेशा सुचता है, यह हो जाएगा तो मैं खुश होँगा, वो हो जाए तो मैं खुश होँगा, रिटार हो जाएगा तो खुश होँगा, इतने पैसे आजाएंगी तो खुश होँगा, यह सेट हो जाए, यह घर यह गाड़ी आ जाए, यह शादी हो जाए, बर फिर अच्छली क्या होता है? देखा कि हर समस्या से वो पलाइन कर रहा है, भाग रहा है, नेक्स सीन के लिए इंदार करता है, कलु मन के शिकंजे में, कलु सिंग के शिकंजे में, खीच रहा है, अगर जिसको यह मालम है तो उस के साथ क्या हो रहा है? वो देखा गया कि बच्चों के साथ खिल रहा है, एंजोई कर रहा है, एक नई जगे पर, नए वातावरण में, नए लगों के साथ, भाशा नहीं आती है, पहरावा अलग है, सब कुछ अलग है, बर फिर भी वह खुश है, ऐसा क्या रहस्य जान गय वही रहस्य आपको जनना है, कि आप जब किसी भी सीन में हो और अपने आप से पूछते हो, हुआ है नाओ, चलो कुछ दिर पहले कौन थे? कुछ दिर पहले एक अक्डू इंसान थे? कुछ दिर पहले एक परेशान इंसान थे? कुछ दिर पहले एक बोर इंसान थे? कुछ दिर पहले confused personality कुछ दिर पहले गुसे में थे कुछ दिर पहले एहंकार का दर्शन हो रहा था कुछ दिर पहले comparison कर रहे थे कुछ दिर पहले बर अब कौन हो तो कुछ दिर पहले में ये था अब कौन हूं जैसे ही याद आएगा अब मैं कौन हूँ तो आप तुरंद अनुभव पर पहुंच जाओगे फिर कैसे देखोगे देखोगे समझा सुलजगी देखो फाइनल टूल जब तक लोग नहीं समझते हैं तब तक वे बाकी टूल इसमें लगे रहते हैं टेक्निक्स के द्वारा खुद को समझते रहते हैं कुछ तो करते करते अपना जीवन समाप्त करते हैं असी साल, सौ साल फिर जो टक्निक काम में आती, जो फर्मॉला काम में आती उसी को ही रिपीट करते रहते सभी के साथ जब तक फाइनल टूल नहीं मिला जब तक फाइनल टूल की कन्वेक्शन नहीं हुई तब तक वो सब चीजे ठीक है मर जब फाइनल टूल मिल जाए एफटी मिल जाए फाइनल टूल तो फिर हमें उसका उप्योग सीखना होगा आदत डालनी होगी द्यान में आप आदत डाल रहे होते द्यान में आप क्या कर रहे होते द्यान में आप द्यान कर रहे हैं कि दिन बर द्यान कर पाएं उसके आदत डाल रहे द्यान में क्या कर रहे हैं द्यान में आप पूरा दिन द्यान में रह पाएं इसके आदत डाल रहे हैं इसलिए वो समय बहुत इंबॉड़न्ट है। मर अब तक आपने उल्टा समझा था, अब ही ध्यान किया, अब ही दिन पर ध्यान नहीं किया। वर यह इंसान दस बजे से लेकर रात दस तक, क्या कर रहा था। ध्यानी कर रहा था ना, कि सुचेशन आ रही थी वेन। व-a-i-n, who am I now? कुछ दिर पहले, इंसान था, अब कौन हूँ? तो एक रोल में गय और रोल से बाहर आया। रोल से बाहर आया, तो smile please! Smile please now! Who am I now? अब मैं कौन? कुछ दिर पहले, जो भी था? इस्त्री था, पुरुष था, हिंदू था, मुसल्मान था, काला था, गोरा था, लंबा था, ठिंगना था, कुछ दिर पहले बोल रहे थे न, और ये ड्रेस में को सूट नहीं होती है। Who am I now? मेरी हाइट उतनी है नहीं, मेरा हाथ पहुचता नहीं है। तो ठीक है, परहे ठिंगने थे, आव हुचता है। हर अचन के साथ। तेखो ज़ंगो नाटे होते उनको अपनी अचने आती ज़ंबे होते उनको अपनी अचने आती है। अलग-अलग सचुएचन मेही है। तो काहूं के? क्वेंको जैसे ही भूले, खुद को याद दिलाया, हुए मैं नाओ, तिर ठीक है, उसकी चिंदा मत करो, क्यूं भूल गया मैं, क्यूं इस तरह की पंग्तियां भूलने लग गया, मैं तो परिशान हो गया हूं सबसे, एक सेकंड पहले कह रहे थे, अच्छा ठीक है, हुए मैं नाओ, कुछ दरह पहले वो रॉल कर दिया, हुए मैं नाओ, जैसे परसंग जाता है, फोटोस निकलवाता है, मेले में जाते ने लोग, तो एक फोटोशाप होता है, अंदर अलग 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 ड्रेसिस होती है, तो लोग, आच्छा ये ड्रेस पहन कर, मैं फोटो निकलवाता हूँ, वो ड्रेस पहन कर फोटो निकलवाता हूँ, अलग अलग ड्रेसिस है, किसान की ड्रेसिस है, मैं किसान की ड्रेस में कैसे लगूँगा, तो वो पकड़ी विगड़ी पहनेगा, किसान की ड्रेस पहने का जवान की ड्रेस, फौजी एक है, फौजी की ड्रेस पहने गा, उसमें मैं कैसे लगता हूं, फोटो निकाला हूं, फोटोग्राफर तो उस उत कहेंगा, smile please, मैं जो आपको देख रहा है, वो कहेंगा, कि हो गया फोटो, आओ बाहर, आओ, smile please, फोटो खच गया, आओ, पसर के मैं बहुत दुखी वहाँ, फोटो खच गया, आओ, बाहर, दुखी इंसान के ड्रेस में फोटो निकाल वाया आपने, हो गया, आओ बाहर, smile please, आओ, जो कितना आसान है, अभी कुछ दे पहले कुछ रोल कर रहे थे, एक ड्रेस पहली, लालच की लाल ड्रेस पहनी है, तो अच्छा, ठीक है, हो क्या फोटो, बाहर आओ, कामचोरी की काली ड्रेस पहनी है, फोटो डिगलवा, ठीक है, मेले के ठीक है, मेले में आप खुद को अलग-अलग रूपों में देखना चाहते हैं, सेल्फ क्या चाहता है, खुद को अलग-अलग रूप में देखना चाहता है, इतने शरीर वनना क्यों आशक थे, परत्वी बर, क्योंकि इतने रूपों में वो खुद को देखना चाहता है, इस ड्रेस में फोटो निकल वाँ, उस ड्रेस में फोटो निकल वाँ, तो लाल ड्रेस में भी निकाला, काली ड्रेस में भी निकाला, एक बोर इंसान की ड्रेस, बाल बिख्रे हुए, तो बहुर इंसान की ट्रेस में, हो गया, समयल प्लीज, बाहरा हो, फोटो खिच गया, बाहरा हो, तो हर सवाल के जवाब में, एक ही जवाब बचेगा, लोग अपनी अपनी समस्या बताएंगे, हमेरा ऐसा प्रॉलम चल रहा है, ऐसा हो रहा है, ठीक, हो गया फोटो, खिच गया, बाहरा हो, कि तुमको यह प्रालम नहीं है, तुम मान के बैठे हो, तुमारा यह प्रालम नहीं है, भलोग पहनो आलग ड्रेसिस, कोई दिक्कत नहीं है, हर ड्रेस में जाओ, लाल में जाओ, काली में जाओ, गुस्से, नफरत, द्वेश, इर्शा, की गरम ड्रेस पहनना चाहते है, और कुस चाहिँ आपको, तो पहनो बली, ट्रेसिश पहनके, इस गेट-ब में कैशाधे। म में जाओ, जब के, छलो, पहनो बली, गरम ड्रेस में, कैसे आप देखोगे, तो पहनो ड्रेस. फोटो निकल गया तो बैठी नहीं रहती नहीं उतर चलो उठो हो गया जरूद से ज़्यादा मत बैठो फोटो किशिगया भी आजाओ अल्बम में लग गया अल्बम आरम से देखना तो इतना मज़ा लिया जा सकता है अगर आप कोई याद है अगर आप ध्यान का समय सही उपयोग में लाते है पर दिन पर ध्यान चल रहा है सबस्याई वेन हुआ मैं ना कुछ देपला जो भी था लाल, पिली, हरी, निली जो भी ड्रेस में था अब कौनसी ड्रेस में हो तुलना-तुलना करने वाली तेली ड्रेस थी, ओईली चलो वो भी पहन के दिखा है चिकनी ड्रेस में कैसे दिखते हो वो भी देख लिया मरा भी बाहर आजाओ फोटर निकल गया ना वो समयल प्लीज जो देखा है, कैमेरा में पहले बोलता है जब आप उ ड्रेस में हो तभी वो समयल कैसी होती है फेक होती है जुठी होती है वो आपकी समयल नहीं होती है तो असलिए आते हैं आपको कहा समयल प्लीज ना हो, कुछ दिर पहले खोजी थे अब आजा और रोल से बाहर अब जो हो शुद्ध निराकार अनलिमिटड फोटर निकलवाने के लिए लिमिटड बन सकते उसमें कोई दिक्कत नहीं तो ध्यान में आप ये अगर प्रैक्टिस आदत डाल रहे है तो दिन बर ध्यान में रहोगे दिन बर आप कहेंगे कि ध्यान ही चल रहा है बीश में ये कुछ आता है डिस्टर्बंस और वापस आप शिफ्ट हो जाते है सरश्री द्वारा दिया गया यह संदेश टेज ग्यान का केवल परिचय मात्र है टेज ग्यान नहीं टेज ग्यान सरश्री महा आस्मानी परमग्यान शिविर में प्रदान करते है इसका असली आनंद आप शिविर में भाग लेकर ले सकते है इस संदेश के बारे में अपने विचार अभिपराय ज़रूर शेयर करें या आप हमें मेल भी कर सकते है हमारा इमेल आईडी है